Hello friends, welcome back to mechanic study YouTube channel. तो फ्रेंड्स, अगर आप ITI किया हो या ITI में fitter, Turner, machinist, welder और plumber जैसे हमारा जो टेक्निकल ट्रेड है, उन ट्रेड में से अगर कोई भी टेक्निकल ट्रेड को आप सिलेक्ट किया है तो हमारा ये चैनल को सब्सक्राइब कर दे और साथ ही साथ नीचे जो दिया गया बेल आइकन है उसको भी क्लिक कर दे, ताकि हम आगे जो भी अपडेटेड वीडियो लेकर आएंगे उसका नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाएगा। तो फ्रेंड्स, जैसे कि हमारा जो 1000 MCQ सीरीज जो चल रहा था, पिछले वाले हम दो क्लास को कंप्लीट कर चुके हैं, आज हम क्लास नंबर 3 को डिस्कशन करेंगे। तो आगे बढ़ते वीडियो को शुरू करते। तो यहाँ पे पिछले हम 31 क्वेश्चन को डिस्कशन कर दिया था, आज हम 32 क्वेश्चन से शुरू करेंगे। तो फ्रेंड्स, वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करें और वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक देखने की कोशिश करें, ताकि ये जो इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है इस क्वेश्चन में आपकी कोई भी डाउट ना रहे। तो फ्रेंड्स, आगे बढ़ते वीडियो को शुरू करते। तो यहाँ पे पहला क्वेश्चन पूछा गया, what is the use of mortise chisel. तो क्वेश्चन में पूछा गया कि जो मोर्टिस चीजल होता है उसका पर्पज़ क्या है। यहाँ पे ऑप्शन नंबर ए दिया गया general chisel work in wood. क्या वो जनरल चीजलिंग वर्क के लिए यूज किया जाता है, जो कि हमारा कारपेंट्री शॉप में जनरल चीजल पर्पज़ के लिए यूज किया जाता है। या फिर ऑप्शन नंबर बी में दिया गया making rectangular hole in wood, क्या वो लकड़ी में आयताकार छेद बनाने के लिए यूज किया जाता है। या फिर ऑप्शन नंबर सी में दिया गया paring and finishing joint wood constant, जैसे कि हमारा छिलना और फिसल देने के लिए हम मोटी चीजल को यूज करते हैं क्या। या फिर ऑप्शन नंबर डी में दिया गया light chiselling cleaning sharp corner in wood, क्या वो लकड़ी में हल्का छेनीकरण तथा तेजी किनारों को सफाई करने के लिए ही यूज किया जाता है। तो यहाँ पे राइट आंसर होगा हमारा ऑप्शन नंबर बी ऑप्शन, जैसे कि यहाँ पे दिया गया making rectangular hole in wood. जो मोटी चीजल होता है वो कोई भी लकड़ी के ऊपर अगर इस तरह हमारा कोई भी लकड़ी है इसके ऊपर एक इस तरह रेक्टेंगुलर होल बनाना है तो हम इस पर्पज़ के लिए यूज करते हैं मोटी चीजल का यूज इस्तेमाल करते हैं। तो आगे बढ़ते फिगर को भी डिस्कशन कर लेते हैं। यहाँ पे एक दिया गया फिगर जो कि एक मोटी चीजल का फिगर है। तो इस तरह की हमारा मोटी चीजल देखने के लिए होता है। तो यहाँ पे एक वुड का भी फिगर दिया गया, जैसे कि हम एक ऑपरेशन के हिसाब से हमारा जो मोटी चीजल होता है इस तरह वुड के ऊपर एक रेक्टेंगुलर स्लॉट बनाने के लिए इस्तेमाल किया जाता है। नेक्स्ट यहाँ पे क्वेश्चन नंबर 33 पूछा गया कि what is the name of stake use for sheet metal work. तो यहाँ पे क्वेश्चन पूछने की कोशिश कर रहा है कि शीट मेटल कार्य के लिए उपयोग होने वाली स्टेक का क्या नाम है। तो यहाँ पे फिगर दिया गया, यहाँ पे फिगर में एक स्टेक का फिगर है। ये जो ये जो स्टेक का फिगर है, इस स्टेक का नाम क्या है जो कि हमारा शीट मेटल कार्यों के लिए यूज किया जाता है। तो यहाँ पे ऑप्शन को एक बार डिस्कशन कर लेते हैं। ऑप्शन नंबर ए में दिया गया स्क्वायर स्टेक, बी में दिया गया हिचेट स्टेक और सी में दिया गया ब्लो हॉर्न स्टेक और डी में दिया गया बीवेल एज स्क्वायर स्टेक। तो यहाँ पे हमारा राइट आंसर हो जाएगा option number C blow horn stake. तो यहाँ पे जो फिगर दिया गया, ये जो स्टेक का फिगर दिया गया, इसका नाम होता है ब्लो हॉर्न स्टेक, इसको हम बोलते हैं। तो ब्लो हॉर्न स्टेक क्या है, इसका यूज कहाँ पे किया जाता है, उसके ऊपर भी थोड़ा बहुत डिस्कशन कर लेते हैं। जो ब्लो हॉर्न स्टेक होता है उसका जो टेल होता है बहुत शार्प होता है और ये बहुत देखने के लिए बहुत लंबा भी होता है। इसका वर्क जनरली कोई भी वर्क पीस को होलोइंग करना, कोई भी सीट मेटल को होलोइंग राउंडेड, अगर कोई भी रिंग शेप का शेप देना है तो इस स्टेक का यूज किया जाता है। इस स्टेक का नाम होता है ब्लो हॉर्न स्टेक। तो आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन थर्टी फोर। क्वेश्चन में पूछा गया कि what is the name of tool. तो यहाँ पे एक फिगर में एक टूल दिया गया, ये जो टूल है इसका नाम क्या है वो क्वेश्चन में पूछने की कोशिश कर रहा है। क्या वो क्ले हैमर है या फिर टेक हैमर है या फिर क्रॉप क्रॉस पिन हैमर है या फिर डी ऑप्शन दिया गया स्ट्रेट पिन हैमर। तो यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन और बी टेक हैमर। जो यहाँ पे जो फिगर दिया गया इस हैमर का नाम होता है टेक हैमर। वो टेक हैमर क्या है, ये टेक हैमर दिखने के लिए बहुत छोटा होता है और लाइट वेट होता है। इसका दूसरा नाम होता है अप अपहोल्स्टरी हैमर। इसका दूसरा नाम होता है अपहोल्स्टरी हैमर। कोई भी फर्नीचर शॉप हो, कोई भी लकड़ी से या फिर कपड़े से जो फर्नीचर हम बनाते हैं, उस फर्नीचर शॉप में जो छोटे छोटे किले होता है उस किले को ठोकने के लिए हम इस तरह के हैमर का यूज करते हैं। तो मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट यहाँ पे बन जाता है, जो ये जो हैमर है इसका जनरली आमतौर पर फर्नीचर शॉप में यूज किया जाता है। इसका दूसरा नाम होता है अपहोल्स्टरी हैमर, जैसे कि यहाँ पे भी मेंशन कर दिया गया। तो आगे बढ़ते नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे दिया गया thirty five number question. Question में पूछा गया कि which type of notch is use for making metal tray with ninety degree bend and inside flange. तो यहाँ पे क्वेश्चन पूछने की कोशिश कर रहा है कि 90 डिग्री मोड़ अंदर से निकले एक किनारे से हाथ धातु के बनाने के लिए किस प्रकार की नोच का उपयोग किया जाता है। तो क्वेश्चन में पूछने की कोशिश कर रहा है कि कोई भी एक सीट मेटल वर्क होता है जो कि इनसाइड में, उसका इनसाइड में एक फ्लेंज बनाना है, उसका एज को लेके इनसाइड में फ्लेंज बनाना है और उसको 90 डिग्री में बेंड करना है। तो इसलिए हम किस तरह की नोच को बनाना चाहिए जो कि हमारा सीट मेटल वर्क में, क्या वो ऑप्शन नंबर दिया गया ए, ए ऑप्शन दिया गया भी नोच, बी ऑप्शन दिया गया स्लांट नोच, सी ऑप्शन दिया गया स्क्वायर नोच और डी ऑप्शन दिया गया स्ट्रेट नोच। तो यहाँ पे हमारा राइट आंसर हो जाएगा option number A V notch. कोई भी ट्रे हो उसका इनसाइड फ्लेंज बनाना, वो भी 90 डिग्री बेंडिंग के साथ, तो इस तरह हमारा भी नोच बनाना चाहिए। वो भी नोच का भी जो एंगल होता है वो 90 डिग्री होता है।
तो आगे बढ़ते हैं next question thirty six thirty six number question पूछा गया कि what is the name of the drill bit. तो यहाँ पे एक ड्रिल बिट का फिगर दिया गया, ये ड्रिल बिट का नाम क्या है क्वेश्चन में पूछने की कोशिश कर रहा है। तो वो क्या फ्लैट ड्रिल बिट है या फिर टेपर संग ड्रिल बिट है या फिर काउंटर संग ड्रिल बिट है या फिर स्ट्रेट संग ड्रिल बिट। तो यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा option number B taper shank drill bit, क्योंकि ये जो ड्रिल बिट का जो संग है वो टेपर है, तो इसको हम बोलते हैं टेपर संग ड्रिल बिट। तो यहाँ पे बी ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। Next thirty seven number question, question में पूछा गया कि what is the name of the file. तो फिगर में दिया गया एक जो फाइल है, इस फाइल का नाम क्या है, क्या वो रेस्प कट फाइल है या फिर सिंगल कट फाइल है या फिर डबल कट फाइल है या फिर कर्व कट फाइल। तो यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा option number A rasp cut file. ये जो फिगर जो दिया गया, ये फिगर जो फाइल है, इस फाइल का नाम होता है rasp cut file. Rasp cut file साधारण जनरली हम कोई भी वुड या लेदर को फाइलिंग के लिए यूज किया जाता है, क्योंकि इसका जो टीथ बना होता है वो पॉइंटेड होता है और शार्प भी होता है। इस फाइल में जब हम सॉफ्ट मेटल को फाइलिंग करते हैं वहाँ पे फाइल पिनिंग का प्रॉब्लम कम आने के चांसेस रहता है, तो इसलिए इस फाइल को हम स्पेशली वुड और लेदर की फाइलिंग के लिए यूज किया जाता है। इस फाइल का नाम होता है रेस्प कट फाइल और ये फाइल सिर्फ हाफ राउंड शेप में अवेलेबल होता है। नेक्स्ट यहाँ पे थर्टी एट नंबर क्वेश्चन पूछा गया। क्वेश्चन में पूछा गया कि what is the purpose of cross cut cold chisel. जो क्रॉस कट कोल्ड चीजल होता है उसका पर्पज क्या है, उस चीजल को कहाँ पर यूज करना चाहिए, क्या वो कटिंग कीवे, क्या वो कीवे कट के लिए यूज किया जाता है, या फिर ऑप्शन नंबर बी में दिया गया कटिंग ग्रूव कट, या फिर ऑप्शन नंबर सी में दिया गया squaring metal at the corner, या फिर ऑप्शन डी में दिया गया remove metal from large flat surface. तो यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा option number A cutting keyway groove. जो हमारा क्रॉस कट चीजल होता है उसको जनरली आमतौर पर कोई भी इस तरह कीवे ग्रुप को काटना है तो इसके लिए हम यूज करते हैं क्रॉस कट चीजल, और जो इसका सेकंड नाम होता है कैप चीजल। इसका जो सेकंड नाम होता है कैप चीजल, और इसको जनरली हम कोई भी कीवे ग्रुप को काटना है तो इसको हम स्पेशली यूज करते हैं। नेक्स्ट यहाँ पे क्वेश्चन थर्टी नाइन, थर्टी नाइन में पूछा गया कि name the part X of the file. यहाँ पे एक फाइल का फिगर दिया गया है, उस फिगर में एक एक्स को नामांकित किया गया है। तो ये जो एक्स को नामांकित किया गया, इस एक्स का नामांकित जो पार्ट है उस पार्ट का नाम क्या है, क्या वो एज है या फिर हील है या फिर टैंग है या फिर शोल्डर है। तो यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी हील। ये जो मार्किंग किया गया एक्स के जरिए से जो फाइल के ऊपर, इसका नाम होता है हील।
नेक्स्ट यहाँ पे forty number question, forty number question में पूछा गया कि which type of half lap joint is used for used if one part of the job meet another part of at same distance from the end. तो क्वेश्चन में पूछने की कोशिश कर रहा है कि किसी प्रकार का अर्ध लेप जोड़ प्रयोग किया जाता है जब जॉब का एक भाग सिरों के अंत से कुछ ही दूर से मिलता है। तो इम्पोर्टेंट यहाँ पे होता है कोई भी एक इस तरह की हमारा एक वर्क पीस है जो कि हाफ लेप जोड़ होता है, इस तरह एक वर्क पीस है। फिगर अच्छा नहीं है, इसको आगे हम डिस्कशन करेंगे अच्छे फिगर से। तो यहाँ पे क्वेश्चन जो पूछा गया था किसी प्रकार के एक अर्ध लेप जोड़, जो किसी प्रकार के एक अर्ध लेप जो प्रयोग किया जाता है जाता है जॉब का एक ही भाग सिरों से अंत से कुछ ही दूर, तो उसका राइट आंसर होगा क्या? क्या वो इंड लेप इनपुट जॉइंट होता है या फिर क्रॉस लेप जॉइंट होता है या फिर मिडिल लेप जॉइंट होता है या फिर option number D corner lap joint. तो इसको हम फिगर के माध्यम से एक बार डिस्कशन कर लेते हैं। क्वेश्चन में पूछा गया थी कोई भी वर्क पीस हो, कोई भी वर्क पीस जैसे कि वुड पीस हो, उसका एंड को निकाला जाता है, जैसे कि इस तरह हमारा हाफ लेप जोड़ बनाया जाता है, वो भी एंड से, जो कि इस एंड से कुछ ही दूरों से, तो उसको नाम क्या जाए, इस तरह के हमारा जोड़ बनाना है। तो इस जोड़ का नाम क्या है क्वेश्चन में पूछने की कोशिश कर रहा है। तो यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा option number C middle lap joint, जो कि हम कारपेंट्री शॉप में यूज करते हैं। नेक्स्ट यहाँ पे question 41 number, 41 number question पूछा गया कि which cause not defect is timber. तो क्वेश्चन में पूछने की कोशिश कर रहा है कि लकड़ी में गांठ दोष का क्या कारण है, क्या वो डिफेक्टिव स्टोरेज के लिए होता है या फिर अनइवन सीकेज के लिए होता है या फिर ग्रोथ ऑफ ब्रांच के लिए होता है या फिर इम्प्रॉपर सीजनिंग के लिए होता है। जो हमारा कोई भी लकड़ी के ऊपर इस तरह जब गांठ दोष आता है तो उसका रीज़न क्या होता है, तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर सी में दिया गया ग्रोथ ऑफ ब्रांच। अगर कोई भी लकड़ी हो या फिर पेड़ हो तो उसमें अगर ब्रांच आ गया, इस तरह हमारा शाखा आ गया, तो उसमें एक गांठ दोष आने आ जाता है। तो यहाँ पे क्वेश्चन जो पूछा गया था which cause not defect is timber, बोले तो लकड़ी में गांठ दोष आने का कारण क्या होता है, ग्रोथ ऑफ ब्रांचेस, जो कि यहाँ पे सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट यहाँ पे 42 नंबर क्वेश्चन दिया गया। क्वेश्चन में पूछा गया कि which type of curve cutting hand saw is use for internal cutting wood. लकड़ी का आंतरिक कटिंग के लिए किस प्रकार की वक्र कटिंग दस्ती आरी का प्रयोग की जाती है, क्या वो कंपास सॉ है या फिर की होल सॉ है या फिर कपिंग सॉ है या फिर फास्ट सॉ। तो हम पहले डिस्कशन करेंगे जो कर्व कटिंग हैंड सॉ होता है, जो इंटरनल कटिंग के लिए यूज किया जाता है, वो दिखने के लिए किस तरह होता है।
तो कुछ इस तरह की हमारा कोई भी इंटरनल वुड में अगर इंटरनल की हो के जरिए, होल के जरिए से हम इस तरह हम कटिंग करना है तो इस तरह के हम आरी का यूज किया जाता है। तो ये आरी का नाम होता है ऑप्शन नंबर बी में जो यहाँ पे दिया गया की होल सॉ, इसको हम बोलते हैं की होल सॉ आरी बोल के बोलते हैं, जो यहाँ पे बी ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट यहाँ पे दिया गया 43 नंबर क्वेश्चन। 43 नंबर क्वेश्चन में पूछा गया कि what is the name of the tool. यहाँ पे एक टूल का फिगर दिया गया है, इस टूल का नाम क्या है क्वेश्चन में पूछने की कोशिश कर रहा है। तो क्या वो डिवाइडर है या फिर इनसाइड कैलिपर है या फिर आउटलर कैलिपर होता है या फिर आउटसाइड कैलिपर। तो यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा option number B inside caliper. ये जो इनसाइड कैलिपर होता है इस कैलिपर के जरिए से हम कोई भी इंटरनल स्लॉट या फिर इंटरनल होल डायमीटर हो तो उसको हम मेजरिंग कर सकते हैं। ये एक इनडायरेक्ट मेजरिंग इंस्ट्रूमेंट होता है। नेक्स्ट यहाँ पे 44 नंबर क्वेश्चन पूछा गया। क्वेश्चन में दिया गया कि what is the use of use of this gauge. यहाँ पे एक गॉज का फिगर दिया गया है, एक गॉज का इस्तेमाल कहाँ पर किया जाता है? क्या वो checking the internal radius of the job, क्या वो कोई भी जॉब पीस का इंटरनल रेडियस को चेक करने के लिए यूज किया जाता है, या फिर ऑप्शन नंबर बी में दिया गया check the diameter of the cylindrical job, क्या वो बेलनाकार जॉब का व्यास को जांचने के लिए यूज किया जाता है, या फिर ऑप्शन नंबर सी में दिया गया checking the height and parallelism of the job, क्या वो जॉब की ऊंचाई और समांतरता जांचने के लिए यूज किया जाता है, या फिर ऑप्शन नंबर डी में दिया गया seat the job in the machine parallel to the datum, क्या वो जॉब का मशीन में डेटम के समांतर रेखा में रखने के लिए यूज किया जाता है। तो यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा option number A check internal radius of the job. तो ये जो गेज दिया गया है इसका नाम होता है रेडियस गेज। ये गेज को हम जनरली कोई भी इंटरनल हो या फिर एक्सटर्नल इस तरह की रेडियस हो तो उसको हम मेजर करने के लिए इस गेज की यूज किया जाता है। इसका नाम होता है रेडियस गेज। नेक्स्ट यहाँ पे 45 नंबर क्वेश्चन, 45 नंबर क्वेश्चन में पूछा गया है कि what is the name of the hammer. यहाँ पे एक फिगर में एक हैमर का फिगर है, ये हैमर का नाम क्या है क्वेश्चन में पूछने की कोशिश कर रहा है। क्या वो क्ले हैमर है या फिर बॉल पिन हैमर है या फिर क्रॉस पिन हैमर है या फिर स्ट्रेट पिन हैमर। तो यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा option number A clay hammer. ये जो क्ले हैमर होता है कोई भी लकड़ी में नेल को निकालना है तो इसका इस्तेमाल किया जाता है और इसके दोनों सिरों में दिखने के लिए इसका जो फेस होता है वो राउंडेड होता है और, और एक जो फेस होता है इस तरह की बेंडिंग क्ले की तरह होता है जो कि नेल को रिमूव करने के लिए यूज किया जाता है।
नेक्स्ट यहाँ पे question last question 46 number 46 number में पूछा गया कि which file is used for sharpening the blunt teeth of tenon saw. एक टेनन आरी के कुंद दांतों की तेजी करने के लिए किस रेती का उपयोग किया जाता है? क्या वो स्क्वायर फाइल होता है या फिर राउंडेड फाइल होता है या फिर ट्रायंगुलर फाइल होता है या फिर हाफ राउंड फाइल होता है? तो यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा option number C triangular file. जो टेनन सॉ होता है वो दिखने के लिए कुछ इस तरह के होता है, उसका जो टीथ होता है उसको रीशेपिंग के लिए हम ट्रायंगुलर फाइल का इस्तेमाल करते हैं। तो फ्रेंड्स ये थी हमारा आज का कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगे तो ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करें ताकि हम वो आसानी से हमारा चैनल के साथ जुड़ जाए और ये एम वन थाउजेंड जो एम सी क्यू सीरीज है उसका लाभ उठा पाए। तो फ्रेंड्स वीडियो को देखने के लिए थैंक यू, फिर मिलेंगे अगले क्लास में।